दोस्तों, एक तरफ़ अमेरिका दुनिया में सबसे पहले फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को निर्माण करने में सक्षमता हासिल किया। दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो अमेरिका के ऐसे एयरक्राफ्टों के निर्माण के करीब करीब दो दशक संपूर्ण होने के बावजूद अमेरिका के जैसे इतने बड़े मात्रा में कोई भी देश फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को निर्माण करने में सक्षम नहीं हुआ। अमेरिका के बाद अगर कोई देश अब तक फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को प्रॉपरली निर्माण कर पाया है तो वो है रशिया। वैसे तो चाइना भी दावा करता है, लेकिन चाइना के एयरक्राफ्ट को कई एक्सपर्टों की तरफ़ से फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्ट के रूप में देखा भी नहीं जाता है। पर दोस्तों, जो रशिया अमेरिका से करीबन दो दशक तक पीछे था, अब एक्सपर्टों के मुताबिक रशिया के द्वारा निर्माण किया हुआ Sukhoi S U fifty seven fifth generation के फाइटर अमेरिका के फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को पछाड़ सकता है। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊँगा कि एक्सपर्टों की तरफ़ से सुखोई एस यू के कौन से क्षमता की वजह से इसे लेके ऐसे बताया जा रहा है और क्या सच में सुखोई एस यू के पास इतना क्षमता है कि वो अमेरिका के F-22 को पछाड़ने में सक्षम हो। तो दोस्तों, हाल ही में कुछ वेस्टर्न मीडिया में दावा किया गया था कि रशिया के Sukhoi S U fifty seven fighter aircraft असल में अमेरिका के F-22 और F-35 जैसे फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों से कमज़ोर है। और इस दावे को ही खंडन करते हुए हाल ही में Russian military expert Alexei Leonkov के तरफ़ से तास न्यूज़ को एक इंटरव्यू देते हुए बताया गया है कि सुखोई एस यू हथियार, रेडर, रोबोटिक और electronic warfare सिस्टमों के मामले में स्टेट ऑफ़ द आर्ट है और अमेरिका के फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्टों को आसानी से पछाड़ सकता है। विशेषज्ञ ने अपने बयान में ज़ोर देते हुए बताया कि सुखोई एस यू असल में कई सारे मामलों में अमेरिका के फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को पछाड़ देता है, जिनमें इसके दो पायलटेड वर्जन होना भी शामिल है। तो सबके जानकारी के लिए बता दूँ कि हाल ही में ही रशिया की तरफ़ से घोषणा किया गया है कि रशिया सुखोई एस के दो पायलट वाले वर्जनों का भी निर्माण करेगा। और एक्सपर्ट का कहना है कि ऐसे एयरक्राफ्टों में दो पायलट होने का मतलब ये है कि एयरक्राफ्ट को बेहतरीन तरीके से ऑपरेट करने के साथ साथ एयरक्राफ्ट के ऊपर कंट्रोल काफ़ी अधिक होगा। इवन रशिया की तरफ़ से दो पायलटेड वर्जन को लेकर यह भी बताया गया है कि ऐसे एयरक्राफ्ट बेसिकली ओकटनिक जैसे अनमैन एरियल व्हीकलों को कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल होगा, जहाँ पे दूसरे पायलट मतलब weapon system operator in unmanned aerial व्हीकलों को कंट्रोल करेगा। दोस्तों, एक्सपर्ट का यह भी कहना है कि रशिया के सुखोई एस में एक गोलाकार रेडार सिस्टमों का इस्तेमाल किया गया है, जो अपने आप में ही ताकतवर और ऐसा रडार सिस्टम है जो चारों तरफ़ नज़र रख सकता है। दूसरी तरफ़ इसका जो electronic warfare सिस्टम है, ये सबसे आधुनिक electronic warfare सिस्टम है, जो किसी भी भविष्य के खतरे से निपटने में सक्षम है। जबकि उनके तरफ़ से जोर देते हुए ये भी बताया गया है कि अमेरिका का सोच है कि किसी एयरक्राफ्ट में supersonic afterburner, low infrared signature, maneuverability, short take off, advance avionics, multirole capability और नेटवर्क सेंट्रिक होना ही फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्टों के क्राइटेरिया होता है, पर समय के साथ साथ ये अब बदल चुका है। दोस्तों, एक्सपर्ट का कहना यह भी है कि करीब करीब एक दशक से F twenty जैसे एयरक्राफ्टों को एक फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्ट के रूप में देखा जाता है क्योंकि ये एक लो राडार क्रॉस सेक्शन वाले एयरक्राफ्ट है, जिसे राडार में देख पाना मुश्किल है और साथ ही साथ इसे मार गिराना भी मुश्किल है। दोस्तों, एक्सपर्ट का ये भी कहना है कि वेस्ट के देश ये चाहते हैं कि रशिया हमेशा ही इस मामले में पीछे रहे मतलब फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को डेवलप करने के मामले में। पर वो समय अब गुजर चुका है जब इन मामलों में खाली अमेरिका को ही बढ़ोतरी हासिल था और अब रशिया भी ऐसे देशों में शामिल है जो सिंगल इंजन और ट्विन इंजन दोनों तरीके के फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को निर्माण कर रहा है। एक्सपर्ट के तरफ़ से Sukhoi S U fifty seven fighter एयरक्राफ्टों के महिमा मंडन करते हुए बताया गया है कि ये रशिया के द्वारा निर्माण किया हुआ नया जनरेशन के या फिर कहे तो फिफ्थ जनरेशन के मल्टी रोल फाइटर एयरक्राफ्ट है, जिसे हर तरीके के हवाई, जमीनी और समुद्री ठिकानों को ध्वस्त करने के लिए बनाया गया है। सुखोई 57 फाइटर एयरक्राफ्टों में स्टेल्थ टेक्नोलॉजी को काफ़ी महत्व दिया गया है और इस वजह से इन एयरक्राफ्टों में कॉम्पोजिट मटेरियल का भी इस्तेमाल किया गया है। सुखोई एस यू एक ऐसा फाइटर एयरक्राफ्ट है जो supersonic क्रूजिंग स्पीड तक बिना afterburning के भी जा सकता है, जबकि इसका सबसे एडवांस फीचर है इसमें इस्तेमाल होने वाले ऑनबोर्ड रेडियो electronic equipment, जिनमें की पावरफुल ऑनबोर्ड कंप्यूटर और radar सिस्टम शामिल है। दूसरी तरफ़ इन एयरक्राफ्टों को बेहतरीन स्टेल्थ एयरक्राफ्ट बनाने के लिए रशिया की तरफ़ से कई तरीके के टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है, जिनमें मटेरियल वाइज स्टेल्थ तो शामिल है ही, साथ में डिज़ाइन वाइज स्टेल्थ भी शामिल है और इसी वजह से एयरक्राफ्टों में हथियारों को इंटरनल वेपन बे में लगाया गया है। दोस्तों, एक्सपर्ट ने अपने बयान में यह भी बताया कि रशियन एयरफोर्स को सुखोई एस यू एयरक्राफ्टों के डिलीवरी मिलना भी शुरू हो चुका है और पहला ऐसा एयरक्राफ्ट रशियन एयरफोर्स को साल 2020 में मिला था, जबकि ये संख्या साल 2024 तक बढ़ के 22 और साल 2028 तक बढ़ के छिहत्तर तक हो जाएगा। दूसरी तरफ़ एक्सपर्ट का ये भी कहना है कि सिंगल इंजन फाइटर एयरक्राफ्टों को काउंटर करने के लिए भी रशिया की तरफ़ से single engine stealth fifth generation के फाइटर एयरक्राफ्ट को निर्माण किया जा रहा है, जिसे फ़िलहाल चेकमेट के नाम दिया गया है। और इस एयरक्राफ्ट को दुनिया के सामने हाल ही में ही मतलब मास्क 2021 एग्जीबिशन के दरमियान रशिया की तरफ़ से लाया गया था। एयरक्राफ्टों का निर्माण करने का असल मकसद अमेरिका के F-35 जैसे फाइटर एयरक्राफ्ट और स्वीडन के ग्राइपिन जैसे सिंगल इंजन लो कॉस्ट एयरक्राफ्टों को काउंटर करना है। दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों को दुनिया के सामने लाने के साथ साथ रशिया की तरफ़ से कई तरीके के दावे भी किया गया, जिनमें इन एयरक्राफ्टों की कीमत तक शामिल है। जहाँ पे यह भी बताया जा रहा है कि ये जो फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्ट है, ये दुनिया के सबसे सस्ते फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्ट होगा। इवन ये फोर्थ जनरेशन के एयरक्राफ्टों के बराबर का दाम का होगा। दोस्तों, रशिया का ये भी दावा है कि इन एयरक्राफ्टों को एक्सपोर्ट पोटेंशियल को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है और इन एयरक्राफ्टों में एक ओपन आर्किटेक्चर कॉन्फ़िगरेशन का इस्तेमाल किया गया है ताकि कस्टमर सेटिस्फेक्शन को संपूर्ण किया जा सके। इवन इसके अलावा यूनिक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम का इस्तेमाल किया गया है और माना जा रहा है कि ये एयरक्राफ्ट साल 2023 में अपना पहला उड़ान भर सकता है। अब चलिए बात करते हैं Sukhoi S U फाइटर एयरक्राफ्ट की क्षमता के बारे में। दोस्तों, रशिया के Sukhoi S U fifty seven fighter एयरक्राफ्टों को अगर देखा जाए तो इसे सुखोई ग्रुप के द्वारा डिज़ाइन किया गया है और इसका फ़र्स्ट फ़्लाइट आज से करीबन 11 साल पहले मतलब 29 जनवरी 2010 को हुआ। पर इन एयरक्राफ्टों के फ़र्स्ट फ़्लाइट और इंट्रोडक्शन के बीच में करीब करीब 10 साल का गैप था और दिसंबर 25 2020 के दिन ऑफिशियली पहला सर्विसेबल एयरक्राफ्टों को रशियन बेड़े में शामिल किया गया। रिपोर्ट के मुताबिक अब तक रशिया के द्वारा ऐसे 12 एयरक्राफ्टों को ही निर्माण करना संभव हो पाया है, जिनमें 10 टेस्ट एयरक्राफ्ट है और दो सीरियल प्रोडक्शन है। एयरक्राफ्टों के फ़िलहाल के वर्जनों को अगर देखा जाए तो इसे फ्लाई करने के लिए फ़िलहाल एक ही क्रू का आवश्यकता है और इसके जो लंबाई है वो करीबन 20.1 मीटर मतलब 65 फीट 11 इंच है, जबकि इसके विंग स्पैन करीबन 14.1 मीटर मतलब 46 फीट 4 इंच है और इसका हाइट 4.6 मीटर मतलब 15 फीट 1 इंच है, जबकि इसके विंग एरिया करीब करीब 78.8 मीटर स्क्वायर मतलब करीबन 848 स्क्वायर फीट के आसपास है और इसके एम्प्टी वेट 18,000 किलोग्राम और ग्रॉस वेट करीबन 25,000 किलोग्राम है। जबकि बताया जाता है कि 25,000 किलोग्राम इसके नॉर्मल टेक ऑफ़ वेट है जबकि ये 29,270 किलोग्राम के फुल लोड के साथ अवेलेबल है जबकि इसके मैक्सिमम टेक ऑफ़ वेट करीब करीब 35,000 किलोग्राम है और इसके फ्यूल कैपेसिटी भी करीबन 10,300 किलोग्राम है। दोस्तों इन एयरक्राफ्टों में फ़िलहाल Satan A L forty one F one afterburning turbofan का इस्तेमाल हुआ है लेकिन बताया जाता है कि इनमें इजडेलिया थर्टी इंजनों का इस्तेमाल होगा। पर दोस्तों ये जो फ़िलहाल A L forty one F one इंजनों का इस्तेमाल किया गया है इसका थ्रस्ट करीबन 83.3 किलोन्यूटन है और इसके मैक्सिमम afterburning थ्रस्ट करीबन 142.2 किलोन्यूटन है। जबकि कई कई जगहों में यह भी बताया जाता है कि इमरजेंसी पावर का इस्तेमाल करते हुए ये एयरक्राफ्ट मैक्सिमम 147.1 किलोन्यूटन के थ्रस्ट को जनरेट कर सकता है। एयरक्राफ्ट के अगर परफॉर्मेंस को देखा जाए तो रिपोर्टों के मुताबिक एयरक्राफ्ट के हाई ऑल्टीट्यूड में मैक्सिमम रफ्तार करीबन मार्क टू है, जबकि लो ऑल्टीट्यूड में यही रफ्तार सुपर क्रूजर मोड में मार्क 1.3 है और एयरक्राफ्ट के रेंज करीब करीब 3500 किलोमीटर है, जबकि दो फ्यूल टैंक के सहारे ये एयरक्राफ्ट करीबन 4500 किलोमीटर तक जा सकता है। ऊपर से इसके supersonic रेंज भी करीबन 1500 किलोमीटर है। एयरक्राफ्ट के सर्विस सीलिंग भी करीब करीब 20,000 मीटर मतलब 66,000 फीट के आसपास है और इसके जी लिमिट भी प्लस नाइन जी तक है। रिपोर्ट में बताया जाता है कि हथियार के रूप में इसमें एक मेन गन मतलब 30 मिलीमीटर के ऑटो कैनन का इस्तेमाल किया गया है जबकि इसके अलावा इसमें टोटल 12 हार्ड पॉइंट्स है जिनमें छह इंटरनल हार्ड पॉइंट और छह एक्सटर्नल हार्ड पॉइंट्स है। दोस्तों हथियारों के रूप में ये एयरक्राफ्ट आर सेवेंटी सेवन और आर सेवेंटी थ्री जैसे मिसाइलों का इस्तेमाल करता है लेकिन इसके सबसे ताकतवर एयर टू एयर मिसाइल है R thirty seven M. Air to surface missile के रूप में ये aircraft K H thirty eight M E या फिर K H fifty nine M K two जैसे मिसाइलों का इस्तेमाल कर सकेगा। एंटीशिप मिसाइल के रूप में ये aircraft K H thirty five E जैसे मिसाइलों का इस्तेमाल कर सकता है, जबकि एंटी रेडिएशन मिसाइल के रूप में ये के एच फिफ्टी एट मिसाइलों का इस्तेमाल करता है और कुछ टू फिफ्टी, फाइव हंड्रेड और फिफ्टीन हंड्रेड किलोग्राम के ग्लाइड बॉम्ब का भी इस्तेमाल कर सकता है।
एंटी टैंक हथियार के रूप में 500 किलोग्राम के क्लस्टर बॉम्ब और एक्टिव होमिंग मिसाइलों का इस्तेमाल भी ये एयरक्राफ्ट कर सकता है। पर दोस्तों, एयरक्राफ्ट के अगर एवियोनिक्स के पैकेज को देखा जाए तो आपको पता चलेगा कि रशिया की तरफ़ से इन एयरक्राफ्टों को डेवलप करने के लिए किस तरीके के टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है। रिपोर्टों में बताया जाता है कि इसमें S H one two one multi functional infrared radio electronic system का इस्तेमाल किया गया है, जबकि इसके अलावा इसमें बायल का राडर का इस्तेमाल किया गया है जो 400 किलोमीटर दूर से सात टारगेटों को ट्रैक और 16 टारगेटों को एंगेज करने में सक्षम है। और दोस्तों, ये जो राडार पैकेज है, इसमें कई तरीके के अलग अलग राडार शामिल है, जिनमें N zero three six one zero one frontal X band active electronical scan array radar, N zero three six B one zero one check X band active electronic scan array radar, जो कि एंगुलर इंटरसेक्शन के लिए इस्तेमाल होता है, और N zero three six L one zero one slat L band radar, जो कि I F F मतलब identification friend and foe system के रूप में इस्तेमाल होता है। जबकि इसके अलावा एल फोर जीरो टू हिमालयस नामक इलेक्ट्रॉनिक काउंटर मेजर सूट का भी इस्तेमाल हुआ है, और one zero one K S atoll नामक इलेक्ट्रो ऑप्टिकल टारगेटिंग सिस्टम का भी इसमें इस्तेमाल हुआ है, जिनमें one zero one K S O directional infrared counter measure, one zero one K S V infrared search and track, one zero one K S U ultraviolet missile approach warning system, one zero one K S N advance stabilised navigation and targeting system, one zero one K S N optical external targeting pod और one zero one K S P thermal images for low altitude flying and night landing system तक शामिल है। कुल मिला के रशिया इन एयरक्राफ्टों को एक आधुनिक एयरक्राफ्ट के रूप में तब्दील करने के लिए कई तरीके के electronic equipment और कंप्यूटर सिस्टमों का इस्तेमाल किया है और इन्हीं इक्विपमेंटों के बदौलत अब रशियन एक्सपर्टों की तरफ़ से दावा किया जा रहा है कि ये एयरक्राफ्ट अमेरिका के F-22 या F-35 जैसे एयरक्राफ्टों को पछाड़ने में सक्षम है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।